नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका आश्रम यूट्यूब चैनल पर। सुख की रेखा, जीवन में सुख प्राप्त होगा या नहीं, अंत समय में बुढ़ापे में सुख होगा या नहीं, इस पर हम बात करेंगे। जब इन बातों की चर्चा होती है तो ये तीन रेखाएं जो सभी जातक के हथेली में होती, इन्हीं तीन रेखाओं में सब कुछ छिपा हुआ रहता है, सिर्फ उसे पहचानने की देरी है। ये तीन रेखाएं सभी की हथेली में होंगी, आप अपने हथेली में देख सकते हैं। ये हमारी जीवन रेखा है। जीवन रेखा बहुत कुछ कहती है इस पर। ये मस्तिष्क रेखा है, ये हृदय रेखा है। हमारी जीवन रेखा, ध्यान दें, यहाँ से यहाँ तक शास्त्र के अनुसार सौ वर्षों में बांटा गया है। जब आप इसे बांट देंगे स्केल पे तो लगभग लगभग यहाँ पर मान लीजिए ये पचास है, ये पच्चीस है और ये सेवेंटी फाइव है, पचहत्तर है लगभग। अब इस रेखा से क्या पता चलता है? अब इस रेखा की बनावट पे चले जाइए। अगर ये यहाँ से यहाँ तक बनावट स्पष्ट है पूरी, तो आयु आप पूरी करेंगे, साफ सुथरी और निर्बाध। लेकिन यहाँ के बाद जो हमने देखा है प्रैक्टिकली, यहाँ के बाद लोगों के रेखाओं में कुछ न कुछ समस्या, जैसे रेखा खत्म हो जाना या फिर रेखा इस प्रकार से कई भागों में बट जाना, ये देख लीजिए, ये ये जीवन शक्ति के हरासमेंट को दिखला रहा है। आपकी जीवन शक्ति में हरासमेंट हो रही है, आपका स्वास्थ्य खराब हो रहा है। जब स्वास्थ्य आपका खराब हो जाएगा तो धन भी कोई कार्य नहीं करेगा, आपका बुढ़ापा सुखमय नहीं रहेगा। अगर इस रेखा पे कोई द्वीप का निर्माण हो जाए, द्वीप का निर्माण हो रहा है, द्वीप का निर्माण माने बीच में इस प्रकार से गोल सा निर्माण हो जाए, यह भी बतला रहा है कि आपके जीवन के इस भाग में समस्याएं होगी। या फिर यहाँ पे आ जाए साठ वर्ष की आयु पे, यहाँ द्वीप बन जाए इस प्रकार से, आपके जीवन में रोग व्याधि ऐसा घर करेगा कि आपको ये फिर अगले जीवन में ये समस्याग्रस्त कर देगा। तो ये सुख के जगह दुख में बांट देता है। अगर साफ सुथरी अवस्था में है तो आपका जीवन सुखमय है। ये हृदय रेखा है, इसे भी शास्त्र में सौ भागों में बांटने को बताया गया है। प्रत्येक उंगली के पोर पे आप इसे पच्चीस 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 भागों में बांट सकते हैं। हृदय रेखा साफ सुथरी है, बिल्कुल साफ चल रही है, लेकिन जब इस भाग में आ रही है तो हृदय रेखा अगर बहुत अधिक इस प्रकार से इस प्रकार से कई रेखाओं में बढ़ती हुई नजर आवे, ये हृदय की कमजोरी को दिखला रहा है। अब आपका हृदय सही से कार्य नहीं कर रहा है, हार्ट का पंप गड़बड़ हो रहा है, ब्लड प्रेशर की शिकायत आ रही है, लो ब्लड प्रेशर हो रही है, बहुत तरह की व्याधियां हैं।
ये उत्पन्न हो रही है, दिखा रही है। आपकी रेखा तो साफ सुथरी थी, एक रेखा मंगल से आई, इन्होंने इसको काट दिया। अगर आप युवा वर्ग में ये रेखा है तो ये आपको प्रगति की ओर, उन्नति की ओर ले जाएगी। लेकिन आपके बुढ़ापे में ये रेखा अचानक से आ जाती है और काट देती है इस उम्र में, तो आपको इस उम्र में कष्ट आना सम शुरू हो जाएगा। मस्तिष्क रेखा है, इसे भी सौ भागों में बांटा गया है। ये थोड़ी ढलमा होती है, अगर ये सीधी होती तो इसे बांटा जा सकता है। मस्तिष्क रेखा पे कोई क्रॉस आ गया, युवा अवस्था में आ गया तो ऐसे व्यक्ति को क्रोधी आप मान सकते हैं, लेकिन युवा अवस्था में नहीं था, फिफ्टी वर्ष के बाद आ गया, सिक्सटी वर्ष के बाद आ गया। अब आपका मानसिक संतुलन बिगड़ सकता है, पागलपन आ सकता है, सोचने समझने की शक्ति खत्म हो सकती है, कुछ भी याद नहीं रहेगा। तो इस प्रकार की समस्याएं जब आती है तो लोगों के अंदर से सुख ऑटोमेटिक कम होने लगता है। अब हम बात करते हैं चौ-, चौथी जो प्रमुख रेखा है हमारी भाग्य रेखा, ये देख लीजिए। भाग्य रेखा यहाँ से तो चला जीवन भर, हृदय रेखा पे आके रुक गया। ये जिस जगह हृदय रेखा को काटता है, शास्त्र के अनुसार पचपन से छप्पन वर्ष लगभग आपकी आयु मानी जाती है। इसके आगे अगर कुछ नहीं है, बिल्कुल साफ सुथरा है, तो बुढ़ापे में आपके पास धन की समस्या आ जाएगी। सब कुछ सही है, लेकिन अब धन की आपके पास कमी हो गई। जब धन की कमी हो गई तो सुख ऑटोमेटिक घट जाएगा। क्योंकि जब तक ये शनि पे नहीं पहुंचता है आपके जीवन में धन का सुख नहीं आता है। ये रेखा बढ़ जाए तो धन आपके पास तो आएगा, लेकिन यहाँ पर अगर निगेटिव चिन्ह शुरू हो जाए, इस पे कट आ जाए, द्वीप आ जाए, तो धन की समस्या बनेगी। तो ये सब कुछ मूल चीज़ें हैं जो ये बतलाती है कि ये।